Hi everyone, welcome to this video and in this video we are going to make a java program based upon amicable numbers So in this program we have to input two numbers and check whether those numbers are amicable or not So, कैसे करेंगे इस program को, तो सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि what are amicable numbers Then उसके logic को समझेंगे, तो सबसे पहले हमें कैसे implement करेंगे, इसके बारे हम बात करेंगे तो सबसे पहले तो हम यह देख लेते हैं कि amicable numbers होते हैं जैसे मालों, for example, हम आपास दो numbers है, 220 and 284 And यह amicable होते हैं, so basically amicable number का definition यह कहता है That आप दो numbers लो, and उन दोनों numbers के factors calculate करो, ठीक है And दोनों numbers के जो factors होंगे, उनका individual sum निकाल लो So अगर हम यहाँ पर 220 के factors देखें, so 220 के factors क्या हो सकते हैं 1, 2, 4, 5, 10, 11, 20, 22, 44, 55 and 110 इसके बाद 220 आएगा बठ हम उसको नहीं देंगे तो आपने सारे factors निकाल लिए आप चाहें तो check कर सकते हो, यह सारे numbers 220 को exactly divide करते हैं इसलिए उसके factors नहीं है Then 284 के अगर हम factors निकाले, तो 284 के factors हो जाएंगे 1, 2, 4, 71 and 142 इनके अलावा इसके कोई और factors नहीं होता है तो आप इन सब को देख लो, ठीक है अब हम क्या करेंगे, अब हमने जो दोनों के अलग-अलग factors निकाले हैं हम उनका sum करेंगे तो आप इन सारे factors का sum कर लो, यह कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 284 and हम second number के factors का sum करेंगे तो यह आ जाएगा 220, ठीक है अब आप compare करके देखो, यह आपका क्या था फर्स number था, यह आपका क्या है second number, गौर करो कि first number के जो factors का sum आया है वो equal to क्या है second number ठीक है, और जो second number के factors का sum आया है वो किसके equal है फर्स number के तो आपने जो factors का sum निकाला फर्स number का, वो बराबर है देखो second वाले number के, जो second number के factors का sum आया वो बराबर है हमाई first number के तो ऐसे pair of numbers जिसमें यह condition अपलाए हो ऐसे numbers को हम बोलते हैं amicable so 220 and 284 are amicable numbers, ठीक है इसी तरह जितने भी pair of numbers आपके होंगे जो यह condition follow करेंगे, means आप sum of factors निकालोगा and factors, आपके sum of factors जो होगा वो numbers के equal होगा, तो ऐसे सारे pair of numbers क्या होते है, amicable, अब यह सब के लिए condition तो true नहीं होगा, तो हमें एक program बनाना है यहां पर, जो चेक कर सके that whether a pair of numbers is amicable or not तो यह था problem, चलो इसको बनाते हैं अब यहां पर हमने बना लिए amicable numbers नाम से class and उसके अंदर हमने बना लिए क्या main function सब इस main function में हमें सबसे पहला काम क्या करना है हमें सबसे पहले तो दो numbers को input कराना है यूजर से, यहां पर हमने scanner का object बना लिए है और दो numbers यूजर से input करा लिए है अब इसके बाद हमें क्या करना है numbers हमाँ पास आगे, num1 और num2 हमाँ क्या हो जाएंगे दो numbers, अब इसमें कोई भी दो numbers हो सकते हैं जो user ने हमें input दी हो अब हमें करना क्या है इसी num1 और num2 को हमें check करना है whether they are amicable or not सबसे पहले तो हमें दोनों के factors का sum निकालना है ठीक है, और सबसे पहले तो हमें factors find करना है कि कितने factors हैं और उनका sum करना है यहां पर हमने दो variables initialize कर लिए sum num1 and sum num2 पहले में first number के sum of factors आएंगे किते भी numbers बीच में आते जाएंगे हम हर एक को इस condition से check करते जाएंगे if num1 पहले number के हम बात करें if num1 mod i means i जो भी आपका loop variable इससमें होगा i से divide होकर क्या num1 आपका 0 remainder दे रहा है तो अगर वो 0 remainder दे रहा है means i उसका perfect divisor है means factor है तो i अगर आपका proper factor है तो उसको हम कहाँ add करा देंगे देखो sum के अंदर तो sum में basically आपके सारे factors add होते जाएंगे and last में हमें sum num1 में क्या मिलेगा सारे factors का sum of number 1 तो अब इससे तरह हमने second number factors का भी sum देखो निकाल लिए हैं यहाँपे हमने 1 से लिएके number 2 तक इस बार चलाया loop and जित्ते भी factors आपके आते जाएंगे बीच में हम चेक करते जाएंगे if num2 mod i means remainder i is equal to 0 मतलब i अगर num2 को perfectly divide कर रहा है तो हम उस सारे factors को कहाँ add करते जाएंगे sum num2 variable के अंदर तो आपके दो variables चो थे sum num1 and sum num2 के अंदर सारे factors के sum आ जाएंगे अब last में हमें क्या गरना होता है अगर आपको ध्यान हो तो हमने starting में क्या देखा था कि last में हम बस यह चेक करना है कि जो हमाई sum of factors आए है sum of factors 1 वाले के बराबर होने चाहिए number 2 के and sum of factors जो number 2 के हैं वो बराबर होना चाहिए num1 के तो अगर ऐसा है तब numbers amicable है तो यहां कैसे चेक करेंगे देखो so यहां पर इस condition को कैसे चेक करेंगे देखो हमने चेक किया if sum of factors of number 1 means sum number 1 जो पहले वाले number का sum of factors आया है या वो second number के बराबर है is double equal to num2 and and हम चेक करेंगे जो second वाले number के sum of factors है means sum num2 क्या वो बराबर है हमाई first value number के so अगर यह condition true है तो हमें क्या print कर देना है that these two numbers are amicable and अगर ऐसा नहीं है तो हमें क्या print करना है that these two numbers are not amicable so इस तरह होगा है program तो चलो इसको run करके देखते हैं भी so हमने इसको compile किया no syntax error and इसको run करते हैं so यह हमने run किया यह open हो गया terminal window so यहाँ पर हम numbers input करते हैं suppose अपने example ही input करते हैं हाँ पर 220 and 284 so यह दो numbers तो amicable होते हैं so इस program को cap in करना चाहिए that these two numbers are amicable so see यहाँ पर print हो रहा है that these numbers are amicable so यहाँ पर एक और example देखते हैं भी so इस बार हम एक random example देखते हैं ऐसी तो हमने input के 10 and 1234 so यहाँ पर क्या प्रिंट वाद these two numbers are not amicable आप देख भी सकते हो random number आपस में amicable नहीं होता है so यह है हमारा final program to check whether two numbers are amicable or not अब गाइस यहाँ पर थोड़ा सा हम इसमें modifications भी कर सकते हैं अब यह जो सारा program ने में यहाँ पर main function में लिखा है हम इसको using function भी कर सकते हैं देखो कैसे तो यहाँ तक देखो program सही है अगर आप चाहो तो इसको थोड़ा सा function की help से और modify गर सकते हो थोड़ा better बना सकते हो तो देखो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं हम इस जो हमने बूलियन is amicable नाम से और इसके अंदर हम दो values पास करेंगे int num1, int num2 यह function के अंदर दो inputs आएंगे और यह function का काम क्या होगा तो check whether those numbers है amicable or not तो वही जो हमने main function के अंदर code लिखा था वही यहाँ पर लिख देएंगे बस यहाँ पर थोड़ा सा difference आजएगा देखना क्या अब इसमें तो यह सारा पार्ट तो सेम होगा मतलब यहाँ पर हमें दो variables लेने पड़ेंगे some of factors भी निकालने पड़ेंगे बट यहाँ पर हम printing यहाँ पर नहीं करेंगे ठीक है अगर यह condition true होगा तो यह function बस क्या कर देगा return true मतलब यहाँ से true value return होके जाएगा अगर यह दोनो numbers आपके number 1 और number 2 amicable होते हैं तो else अगर आपके यह दो numbers नहीं amicable होते हैं तो यहाँ पर हम क्या कर देगे return false ठीक है बस यह change यहाँ पर हो जाएगा तो यह function true वहाँ से लेकर आएगा so if का condition हो जाएगा true and print हो जाएगा these two numbers are amicable numbers ठीक है तो आप चाहो तो इस program को function की help से भी कर सकते हो जो कि यहाँ पर उन्हें उस तरह किया है आप चाहो तो main में सारा program कर लो या आप चाहो तो अलग से function मना के इस तरह भी इस program को solve पर सकते हो so I hope आपको amicable numbers क्या होते है और उनका Java program कैसे बनाया जाता है अच्छे समझ में आया होगा so अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज से like कर देना and अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को subscribe कर लेना और सब्सक्राइब करते से में बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आपको हमाएं नए वीडियो उसका notification मिलता रहे तो चलो मिलते हैं नेक्स वीडियो में पच्छे के लिए बाबाई